हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? I hope आप लोग सभी अच्छे होंगे। Subhash'smath lessons में आप सबों का स्वागत है। हम लोग जानते हैं कि छोटी-छोटी बातें आदमी को महान बनाती हैं। ठीक उसी प्रकार मैथ्स में भी छोटी-छोटी बातें आपको मैथ में महान बना सकता है। तो उस छोटी-छोटी बातों में हमने आज ज्योमेट्री का circle कॉन्सेप्ट बताने जा रहे हैं। Circle, उस circle का एक सबसे छोटा सा छोटा पॉइंट जो भी होगा उसको भी हम डिस्कस करेंगे और समझेंगे। तो चलिए देर ना किए हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज की टॉपिक है circle. देखते हैं होता है क्या circle. सबसे फर्स्ट हम समझेंगे कि circle होता क्या है, आखिर circle बोलते किसको है। Circle, circle you बोलो तो ये इन्फिनाइट मेनी पॉइंट से बना हुआ होता है। इन्फिनाइट मेनी पॉइंट से मतलब कि असंख्य बिंदुओं से बना हुआ होता है। असंख्य बिंदुओं का मतलब क्या हुआ, तो होता क्या है circle में एक ये कोई पॉइंट है और इस पॉइंट मान लो सपोज इस पॉइंट को ओ बोल दिए हम लोग, और इस पॉइंट के कुछ डिस्टेंस में, फिक्स डिस्टेंस पे, इस पॉइंट से फिक्स डिस्टेंस पे इन्फिनाइट पॉइंट इस तरह से घुमा हुआ है। इस इन्फिनाइट पॉइंट हमने क्या बोला कि इस पॉइंट से, ये पॉइंट है हम लोग का ओ, और इस पॉइंट से इन्फिनाइट पॉइंट, ये डिस्टेंस, ये फिक्स डिस्टेंस, और यहाँ से इन्फिनाइट पॉइंट, इस तरह से इन्फिनाइट पॉइंट है, that means असंख्य बिंदुओं का मिला हुआ है। और जितना भी बिंदु है यहाँ पे, जितना भी पॉइंट है यहाँ पे, हर एक पॉइंट का डिस्टेंस, यहाँ से डिस्टेंस ये मेजर करो या ये मेजर करो या ये मेजर करो या ये मेजर करो, ये सभी फिक्स डिस्टेंस पे होगा। ये सभी क्या होगा, फिक्स होगा। ये जहाँ जो भी होगा ये सभी क्या होगा, फिक्स होगा, मतलब कि इक्वल डिस्टेंस होगा। यहाँ से इस पॉइंट से ये जितने भी हम लाइन खींचे हैं, ये लाइन, ये लाइन, ये सभी आपस में क्या होगा, इक्वल होगा। और इसी फिक्स डिस्टेंस को, इसी फिक्स डिस्टेंस को हम लोग क्या बोलते हैं, radius बोलते हैं। ये जो फिक्स डिस्टेंस है, ये फिक्स डिस्टेंस को हम लोग क्या बोलते हैं, ये फिक्स, फिक्स लेंथ बोलो या फिक्स डिस्टेंस बोलो, ये फिक्स लेंथ को हम लोग क्या बोलते हैं, radius बोलते हैं। Radius, radius of a circle.
ये एक आप फिक्स पॉइंट, ये फिक्स लेंथ ले लीजिए, ये फिक्स लेंथ हो गया, कुछ ना कुछ लंबाई होगा इसको, या ये सेंटर हो गया, ये क्या हो गया सेंटर, और यहाँ आप पकड़िए, इसको पकड़िए और इसको घुमा दीजिए इस तरह से। जब इसको घुमा देंगे तो एक फिगर बन जाएगा, और इस फिगर को हम क्या बोलेंगे, इस फिगर को हम क्या बोलेंगे, circle बोलेंगे। मतलब कि ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस सभी आपस में क्या रहेगा, इक्वल रहेगा, ये सब radius है, ये भी radius है, ये भी radius है, ये भी radius है, ठीक है। तो ये हम लोग का क्या हो गया, circle हो गया। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, ये सेंटर, ये circle, मतलब ये radius और ये circle है, और ये जो बाउंड्री है ना, ये बाउंड्री, ये जो बाउंड्री है, इस बाउंड्री को, इस बाउंड्री को हम क्या बोलते हैं, तो इस बाउंड्री को हम बोलते हैं circumference. ये जो बाउंड्री है उसको क्या कहलाएगा, circumference, ये circumference होगा, circumference. इस बाउंड्री को, ये जो हम लोग को बाउंड्री दिख रहा है, ये बाउंड्री को, ये बाउंड्री को हम क्या बोलेंगे, circumference बोलेंगे, ठीक है। ये, ये आप एक रस्सी ले लो, इसको मेजर कर लो, जितना लंबाई होगा circumference है, ये बाउंड्री, ठीक है, circumference कहलाता है। पेरीमीटर भी बोल सकते हो। पेरीमीटर क्या होता है, आउटर, हम आउटर लेंथ को पेरीमीटर बोलते हैं। जो आउटर लेंथ बाउंड्री का जो लंबाई होता है उसको पेरीमीटर बोलते हैं। उसी पेरीमीटर को circle में क्या बोलते हैं, circumference बोलते हैं। और ये जो circumference जो होता है वो क्या होता है, इसको हम सी से नोट करते हैं। किससे, सी से। सी मतलब circumference यहाँ जानेंगे। अब थोड़ा सा और बेसिक हम लोग देखते हैं, ये circumference जो है वो इसका कुछ ना कुछ लंबाई होगा circumference का, ठीक है। तो circumference का लंबाई क्या होगा वो जानेंगे। तो उसके पहले हम लोग एक diameter होता है इसमें, देखिए ये तो radius हो गया, ये सभी को पता हो गया कि ये क्या है, ये radius है। एक diameter होता है, diameter क्या होता है, देखिए यदि मान लो इसको यदि आप यहाँ मिला दिए, देखिए यदि आप इसको आप मिलाते हो, इस तरह से ये मिलाते हो, ऐसा सेंटर से पास करना चाहिए, एक लाइन, एक लाइन जो कि circle के दो पॉइंट को ज्वाइन करता है और सेंटर से पास करता है। देखिए एक लाइन है ये, देखिए एक लाइन है जो कि देखिए सेंटर से पास कर रहा है, सेंटर से पास कर रहा है और circle के दो पॉइंट को मिला है। मान लो सपोज ये पॉइंट circle, ये circle पे पॉइंट ए है और ये circle पे पॉइंट बी है, तो देखिए और ये मान लो ये सेंटर हम लोग का ओ है, तो देखिए एक लाइन है, एक लाइन segment है, देखो जो ए से बी मिलाया, दो, दो पॉइंट को मिलाया और कहाँ से पास किया, सेंटर से पास किया, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ये हम लोग को क्या कहलाता है, diameter. ये diameter है। तो diameter क्या होता है समझ में आ गया। diameter क्या होता है, तो diameter एक ऐसा लाइन segment होता है या फिर बोलो एक ऐसा लाइन होता है जो कि circle को दो पॉइंट को ज्वाइन करता है, लेकिन कहाँ से पास करता है, सेंटर से पास करता है, मतलब केंद्र से पास करता है।
circle को हम लोग हिंदी में क्या बोलते हैं? वृत्त बोलते हैं। क्या बोलते हैं? circle को हम लोग क्या बोलते हैं? वृत्त बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वृत्त, हिंदी में वृत्त बोलते हैं इसको, ठीक ना। circumference, circumference यहाँ पे है, इसको परिधि बोलते हैं। क्या बोलते हैं? परिधि, परिधि, ये परिधि होता है, ठीक है। diameter का बात किया जाएगा तो व्यास होता है ये, इसको व्यास बोलते हैं हम लोग। क्या बोलते हैं? व्यास। और त्रिज्या ये होता है, ये क्या होता है? त्रिज्या, ये क्या होता है? त्रिज्या, ये त्रिज्या होता है, ठीक है। radius को हम लोग क्या बोलते हैं? त्रिज्या बोलते हैं। radius को त्रिज्या बोलते हैं, circumference को परिधि बोलते हैं और diameter बोलते हैं व्यास, ठीक ना। अब यहाँ पे सेंटर को हम सभी सब लोग जानते हैं कि इसको केंद्र कहते हैं। इसको ये क्या हो गया? केंद्र, ये केंद्र हो गया, ठीक है ना। तो ये हम लोग का है। अब इसमें देखिए ध्यान दीजिएगा, ये जो diameter जो होता है, diameter वो क्या होता है? तो diameter radius का डबल होता है। radius का कितना क्या होता है? वो डबल होता है, ठीक ना। तो डबल मतलब कि देखिए इधर भी radius है और ये भी radius है, मतलब ये भी आर है और ये भी आर है, तो आर प्लस are ही ना diameter बन गया। तो ये देखिए diameter जो होता है ये क्या होता है? ये टू are होता है। क्या होता है? Two are. Diameter जो होता है क्या होता है? टू are, मतलब कि diameter radius का डबल होता है। आप यू बोल सकते हो radius जो होता है वो क्या होता है? तो radius जो होता है आर, वो क्या होता है? diameter का हाफ होता है, diameter का हाफ होता है, ठीक है। तो radius diameter का हाफ होता है या फिर diameter radius का डबल होता है, इतना समझ में आया। अब हम लोग यहाँ एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है क्या? circumference. circumference kya hota hai, ठीक ना। तो circumference एक पेरीमीटर है, बाउंड्री का लंबाई है। circle का जो बाउंड्री होता है ना, circle का जो बाहर बाहर का जो बाउंड्री है ना, उसी का लंबाई है, लेंथ है, उसी को हम लोग बोलते हैं circumference. और circumference को हम लोग सी बोलते हैं। और ये सी जो होता है वो क्या होता है? Two pi R, two pi R होता है सी। तो हम अभी समझेंगे कि ये टू पाई are कैसे होता है। ये टू पाई are जो हम बोल रहे हैं वो कैसे होता है, ये हम लोग ध्यान देखेंगे, समझेंगे यहाँ पे। तो होता क्या है circle में, होता क्या हुआ क्या कि ये एक circle है, हाँ, और ये हम लोग circle का ये जो बाउंड्री है कुछ ना कुछ ये लंबाई होगा इस बाउंड्री का, और इस बाउंड्री का लंबाई को diameter से डिवाइड किया गया। हाँ, मतलब कि ये जो circumference है उसको ये diameter से डिवाइड किया गया, तो उसका जो वैल्यू है वो लगभग three point one four something आ रहा था, three point one four something आ रहा था। ठीक उसी प्रकार यहाँ भी इसका ये लंबाई को भी हम लोग कुछ ना कुछ मेजर करेंगे तो ये लंबाई होगा, कुछ ना कुछ मेजर होगा इसका, कुछ ना कुछ लेंथ होगा, और उस लेंथ को ये diameter से डिवाइड किया गया, इस diameter से, तो क्या हो गया, तो यहाँ पे भी देखा गया डिवाइड करके, तो ये भी थ्री पॉइंट वन फोर आ रहा था, उसके बाद समथिंग कुछ ना कुछ दे रहा था, मतलब थ्री डेसिमल वन फोर के बाद में कुछ ना कुछ आ रहा था। यहाँ भी थ्री डेसिमल वन फोर के बाद कुछ ना कुछ आ रहा था, मतलब कि यहाँ तक सेम था, थ्री भी थ्री आ रहा था, डेसिमल के बाद वन भी है, यहाँ वन भी आ रहा था, फोर भी फोर भी आ रहा था, उसके बाद चेंज जो भी चेंज आ रहा था वो दो डेसिमल के बाद, दो डेसिमल प्लेस के बाद चेंज आ रहा था। ठीक उसी प्रकार यहाँ भी देखा गया, ये आपका ये एक circle है, तो circle का ये circumference है, इसका कुछ ना कुछ लंबाई होगा, इस ये circumference का कुछ ना कुछ लंबाई होगा। इस लंबाई को, इस लंबाई को diameter से डिवाइड किया गया, ये diameter सपोज मान लो कि ये सी थ्री है और ये डी थ्री है, इसको डिवाइड किया गया सी थ्री को, सी थ्री को डी थ्री से डिवाइड किया गया, तो यहाँ भी आपका थ्री डेसिमल वन फोर यहाँ तक तो सेम था, उसके बाद इधर कुछ ना कुछ समथिंग आ रहा था, मतलब कि जो भी चेंज आ रहा था, जो चेंजिंग आ रहा था वो टू डेसिमल प्लेस के बाद, टू डेसिमल प्लेस के बाद, मतलब कि डेसिमल के बाद ये दशमलव के दो अंक सेम था, उसके बाद जो भी चेंज आता बाद में, ठीक है। तो यहाँ से एक निष्कर्ष निकल गया कि देखिए इसी वैल्यू को ये जो लिखा हुआ है 3.14, यहाँ भी 3.14, 3.14 समथिंग समथिंग जो है, इसी का वैल्यू का मान दे दिया गया पाई। ये क्या दे, इसका वैल्यू क्या, इसका वैल्यू क्या दिया गया पाई। इस वैल्यू का मान पाई रखा गया और इस वैल्यू का मान पाई रखा गया, तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे देखिए ये सी, ये जो हम लिखे हैं C one by D one is equal to क्या हो जाएगा, पाई हो जाएगा, यहाँ पाई। और ये सी वन को हम जब यहाँ पे ये क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो C one is equal to क्या होगा, पाई इंटू डी वन होगा। और यहाँ डी है क्या, डी है diameter, और diameter होता क्या है, radius, ये radius मतलब कि दो radius होता है तो टू are होता है। तो ये देखिए यहाँ पे ये डी वन को हटाएंगे और यहाँ लिखेंगे हम लोग पाई, ये पाई लिखा है और इंटू टू are. तो देखिए क्या बन गया, ये बन गया हम लोग के क्या बना टू पाई आर, ये टू पाई आर आ गया, ठीक है। इसका मतलब यह हुआ कि हम लोग को देखिए ये circumference ही था ना, तो circumference का जो वैल्यू हम लोग आया क्या आया टू पाई आर, ऐसे हम लोग को लाया गया है circumference. circumference का जो लंबाई, लंबाई जो होता है टू पाई आर, कुछ इस तरह से देखा गया था। तो जी हाँ दोस्तों, ये क्या है, ये हम लोग का ये radius हो गया है ना, ये diameter है, ये circumference है। यदि एक ऐसा लाइन, ठीक है, जो circle के दो पॉइंट को ज्वाइन करे, एक ऐसा लाइन जो circle के दो पॉइंट को ज्वाइन करे, देखिए ये एक लाइन है, ये एक लाइन segment है जो कि circle के दो पॉइंट को ज्वाइन करता है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम कॉर्ड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, chord, C O R D, chord, ठीक है। <clears throat> हम क्या बोले, हमने क्या बोला कि एक a line which joins, a line segment which joins two points of a circle, इसके बारे में हम क्या बोलेंगे, a line, a line segment, एक लाइन segment होगा that, that joins two points of a circle, एक circle के दो पॉइंट को ज्वाइन करेगा उसको हम क्या बोलेंगे, कॉर्ड बोलेंगे, ठीक है। अब ये कॉर्ड देखिए ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे ये कॉर्ड है, सपोज मान लो कि ये, ये ये सेंटर, ये भी तो एक कॉर्ड होगा ना, ये भी एक कॉर्ड होगा। क्यों? क्योंकि ये भी तो दो पॉइंट को मिला रहा है ना, ये भी एक कॉर्ड है, ये भी एक कॉर्ड है, ऐसा भी रहेगा तो भी कॉर्ड होगा, ठीक ना, चाहे किसी भी तरह से दो पॉइंट को मिला। देखिए ये भी एक कॉर्ड है, तो देखिए यहाँ diameter, ये जो है ना, ये, ये आपका diameter भी है। तो जो होता है लॉन्गेस्ट कॉर्ड जो होता है ना, देखिए जितना सेंटर से जितना पास होगा, कॉर्ड सेंटर से जितना पास पास करेगा उतना ही वो बड़ा कॉर्ड होगा, उतना ही वो लंबा कॉर्ड होगा। तो सबसे लंबा कॉर्ड होगा, जो लॉन्गेस्ट कॉर्ड होगा वो कौन सा होगा? तो ये देखिए नाम है, मान लो इसका ए बी है, तो ये ए बी जो होगा ये लॉन्गेस्ट कॉर्ड होगा। और ये क्यों, क्योंकि ये सेंटर से पास कर रहा है तो इसको हम लोग जानते हैं ना कि इसको diameter भी बोलते हैं। That means longest chord जो होगा, लॉन्गेस्ट कॉर्ड कौन, कौन सा होगा? diameter होगा। यदि आपसे पूछा जाए कि लॉन्गेस्ट कॉर्ड कौन सा होगा, लॉन्गेस्ट, लॉन्गेस्ट कॉर्ड, तो लॉन्गेस्ट कॉर्ड का बात किया जाएगा तो यहाँ पे क्या होगा? Diameter, diameter, longest chord diameter होता है, ठीक है, याद रखेंगे लॉन्गेस्ट कॉर्ड जो होता है वो क्या होता है? diameter. तो कॉर्ड क्या होता है समझ में आया। अब नेक्स्ट में चलते हैं, secant भी होता है, पहले secant समझ लेते हैं। तो एक ऐसा लाइन, देखिए ऐसा भी एक लाइन हो सकता है। अभी हम लोग सीखें, अभी हम लोग सीखें कि यदि मान लो दो पॉइंट को मिलाएगा, इसको यदि मिलाएगा तो इसको हम कॉर्ड बोलेंगे, है ना। यदि देखिए इस तरह से मिला रहा है ज्वाइन, दो पॉइंट को ज्वाइन कर रहा है तो वो कॉर्ड हो गया, मतलब यहाँ पे फिलहाल ये कॉर्ड है, ठीक है। लेकिन यदि ऐसा हो जाए, ऐसा हो कि दो पॉइंट को ज्वाइन ना करते हुए दो पॉइंट से क्रॉस करेगा, मतलब कि एक यहाँ पे लाइन segment, ये तो लाइन segment था, यहाँ पे ये लाइन होगा, मतलब कि ये क्या होगा, एक लाइन होगा, a line, a line that cross two point, two point को क्रॉस करेगा, जो टू पॉइंट को क्रॉस करेगा, circle के टू पॉइंट को क्रॉस करेगा तो उसका नाम क्या बोलते हैं हम लोग, इसका नाम क्या होगा, तो इसका नाम होगा secant. क्या नाम होगा? secant. तो secant और कॉर्ड, secant और कॉर्ड में अंतर समझ में आया। तो secant एक ऐसा लाइन, secant एक लाइन होता है जो कि circle के दो पॉइंट को क्रॉस करता है, पास करता है, पर कॉर्ड एक लाइन segment होता है जो कि circle के दो पॉइंट को ज्वाइन करता है, मतलब मिलाता है। तो दोनों में अंतर है। दोनों में अंतर क्या है कि ये, ये जो, अ, सेक-, secant है वो secant एक लाइन होता है जो कि दो पॉइंट से क्रॉस करेगा, और ये कॉर्ड जो होगा सो एक, अ, लाइन segment होगा जो कि circle के दो पॉइंट को मिलाएगा, जोड़ेगा। तो I hope secant और कॉर्ड में अंतर समझ में आया होगा।
अब हम लोग इसके आगे हम लोग देखते हैं segment और sector. तो, तो चलिए हम लोग देखते हैं ये segment क्या होता है और ये sector क्या होता है। तो segment और sector समझने के पहले हम लोग एक समझते हैं Arc. क्या समझते हैं? Arc. Arc क्या होता है? Arc, ये तीन पॉइंट यहाँ पे Arc है, segment है और sector है। ये तीनों समझते हैं क्या होता है। Arc का मतलब ये हुआ एक चाप, कोई भी एक चाप होता है, हम एनी चाप। जैसे तो ये Arc हम मान लीजिए सेंटर है, ये circle है और circle का ये सेंटर है, तो देखिए ये हम लोग का एक Arc होगा। इसको यदि आप इतना आप ले लेंगे ये, तो ये हम लोग का एक Arc कहलाएगा, Arc, इसको हम लोग Arc बोलते हैं, ठीक है। यदि इसका नाम आप दे दिए देंगे ए, ये बी, तो ये इसका नाम जो हो जाएगा सो Arc होगा। पर कैसा Arc होगा? देखिए Arc ऐसे लिखते हैं, ऐसे डालते हैं हम लोग, ये Arc, Arc ए बी, इसको क्या पढ़ेंगे? Arc ए बी, ये पढ़ेंगे इसको हम लोग arc, arc A B, A B, arc A B पढ़ाएगा ये। इसको हम लोग Arc बी ए बी बोल सकते हैं। तो थोड़ा सा अंतर समझते हैं क्या होता है। देखिए यदि आप इधर से Arc ए बी बोलें तो किसी का इच्छा होगा कि नहीं इसको Arc बी ए बोलेगा, क्योंकि इधर से भी तो एक Arc बन रहा है ना। देखिए आप यहाँ ये भी तो एक Arc बन रहा है इधर से, ये भी हम लोग का एक Arc बन रहा है, ठीक है, ये भी एक चाप है, तो ये भी एक चाप बन रहा है, इधर से भी एक चाप बना हुआ है। तो इस चाप को हम लोग यदि माइनर बोलेंगे, छोटा वाला को माइनर और बड़ा वाला को मेजर, ठीक है। तो ये Arc जो है सो माइनर, यदि मान लो कि आप इसको अभी माइनर बोल रहे हैं, माइनर, तो आप यदि आप ऐसा लिखेंगे बी ए यदि लिखेंगे आप यहाँ पे बी ए, तो ये क्या कहलाएगा? मेजर कहलाएगा। ये Arc, ये Arc है, लेकिन कैसा Arc है? मेजर Arc है, ठीक है। यहाँ पे ये क्या कहलाएगा? मेजर। यदि मान लो ऐसा हो, यदि ऐसा हो कि नहीं किसी के, किसी के एंगल में यही इसको यदि आप ऐसा लिखते हैं, आप ऐसा बोलते हैं कि ए बी, ये ए बी किसी को, किसी के अनुसार से ऐसा हो, है ना, आपके ये मान लो आपकी आप ही के अनुसार से ऐसा हो कि ये ए बी को आप बोल रहे हो, ये ए बी आप इधर से रीड कर रहे हो, है ना, आप ए बी इधर से रीड कर रहे हो, तो जब ए बी इधर से रीड करेंगे तो बड़ा ये हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये कहलाएगा मेजर। यदि ये मेजर कहलाएगा तो उस समय यहाँ बी ए जो होगा, Arc बी ए, वो क्या कहलाएगा? माइनर कहलाएगा। क्या कहलाएगा? माइनर। मतलब कि यहाँ ये हुआ कि यदि किसी के इसको डिनोट करने के लिए यदि आप ये मेजर बड़ा वाला को आप लिख रहे हैं ए बी, तो फिर छोटा वाला को लिखना पड़ेगा बी ए। यदि आप छोटे के लिए लिख रहे हो, छोटा वाला को लिख रहे हो ए बी, तो बड़ा वाला लिखना, लिखना पड़ेगा हमको क्या? बी ए।
छोटा वाला को ए बी बोल रहे हैं उस वक्त बड़ा वाला को बी ए बोलना पड़ेगा। यदि बड़ा वाला को ही हम लोग ए बी बोल दिए तो छोटा वाला को बी ए बोलना पड़ेगा। ये मेजर मतलब बड़ा वाला और माइनर मतलब छोटा वाला, ठीक है। तो ये होता है Arc. अब, अब हम लोग समझेंगे segment. Segment क्या होता है? तो segment जो होता है एक Arc और एक कॉर्ड से बनता है। देखिए अरे ये आपका ये सेंटर है, ये सेंटर, ये हम लोग का एक कॉर्ड हो गया। ये क्या हो गया? कॉर्ड। इसको हम लोग बोलेंगे कॉर्ड। क्या बोलेंगे? कॉर्ड। और ये जो हम लोग का है ये क्या है? Arc. ये क्या है? Arc. तो ये एक कॉर्ड है और ये हम लोग का क्या है? Arc है। ये क्या है? Arc. तो कॉर्ड और Arc एक circle का एक पार्ट होता है। Segment kya hota hai? Circle का part, a part of a circle हम बोल सकते हैं इसको। हम इसको ये देखिए, ये हम लोग का segment है। ये क्या है? Segment. तो हम बोल सकते हैं ये आपका segment है। और segment का डिफाइन क्या बोल सकते हैं? तो a part of a circle, a part, a part of a circle, circle का एक पार्ट, circle का एक हिस्सा जो that, that are made या फिर cover made of a chord and a and an arc. एक Arc, एक Arc और एक कॉर्ड से बना हुआ पार्ट, हिस्सा, एक आर्ट, Arc एंड कॉर्ड से बना हुआ हिस्सा, वो क्या कहलाता है? Segment कहलाता है। अब यहाँ गौर से देखिए, यदि नाम, इसका नाम यदि मान लो आप दे दोगे, इसका नाम यदि सपोज ए है, ये बी है और यहाँ पे सी मान लो सी है, तो ये segment का नाम हम लोग ए बी सी ए इस तरह से है। तो आपको दिखने से लग नहीं रहा है कि ये छोटा सा हिस्सा है, ये बड़ा वाला पार्ट इधर है, बड़ा पार्ट इधर है। तो यहाँ भी इसका नाम होगा, इस छोटे वाला पार्ट को हम लोग बोलेंगे माइनर segment बोलेंगे। ये छोटे वाले पार्ट को, ये छोटा वाला पार्ट जो है इसको क्या बोलेंगे? माइनर, माइनर segment. ये माइनर segment हो जाएगा। और ये बड़ा वाला पार्ट जो है इसको हम क्या बोलेंगे? मेजर। ये क्या बोलेंगे इसको? मेजर पार्ट, मेजर segment. ये मेजर segment हो गया। मतलब कि यहाँ पे ये याद रखना है कि जो बड़ा हिस्सा होगा उसमें मेजर नाम लिखना है, जो छोटा हिस्सा होगा, छोटा पार्ट होगा उसमें माइनर लिखना है। तो segment kya hota hai? Segment एक Arc एंड एक कोड से बना हुआ होता है, मतलब कि एक Arc होता है, ये आप लोग हम लोग का ये Arc हो गया और ये हम लोग का क्या हो गया, कॉर्ड हो गया। तो Arc और कॉर्ड से बना हुआ पार्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, segment बोलते हैं। तो segment भी दो तरीका से होता है, एक छोटा छोटा पार्ट रहेगा, छोटा हिस्सा रहेगा, circle का हाफ से कम रहेगा, circle का हाफ से कम तो वो माइनर हो जाएगा, और वो जो ज़्यादा होगा उसको मेजर बोलेंगे, ठीक है। तो ये मेजर पार्ट हो गया, ये माइनर पार्ट हो गया। अब इसके बाद हम लोग का आता है क्या, sector. Sector kya hota hai? तो sector जो बनता है, ये sector जो होता है ये क्या होता है, एक पार्ट होता है circle का जो कि two radii and one arc से बनता है। टू रेडियाई, देखिए यहाँ ध्यान रखेंगे, ये radius है, ये भी radius है, तो दो radius हो गया, तो दो रेडियाई और एक Arc, दो radius और एक Arc से बना हुआ पार्ट को क्या बोलेंगे हम लोग, sector बोलेंगे। क्या बोलेंगे, sector. तो ये पार्ट जो हम लोग का है यहाँ पे, ये पार्ट, ये हम लोग का sector है। ये क्या है, sector, ये sector है। तो sector kya hota hai, इसको हम बोलेंगे sector. तो sector क्या हो गया, तो sector भी a part of a circle है ना, which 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 is made of two radii and one arc. मतलब कि ये क्या होता है, ये एक पार्ट होता है circle का, a part a part of a circle which which is made made of two radii, two radii and a and an arc, an arc, एक Arc से, एक Arc रहता है, दो रेडियाई रहता है, दो radius होता है इसमें। देखिए यहाँ पे ध्यान रखिए, ये देखिए यहाँ पे ये ये एक radius है और ये एक radius है, तो इसमें दो radius हो गया, एक Arc हो गया। तो क्या आपको दिखने में नहीं लग रहा है कि छोटा सा पार्ट है? इधर भी तो आप ध्यान रखेंगे, यहाँ पे ए है, ये बी है, ये आपका ओ है। सपोज यहाँ सी दे दिए तो ए सी बी ओ एक ये पार्ट हो गया। तो इधर से भी तो एक पार्ट हो रहा है। मान लो कि यहाँ नाम, इसका नाम इसका नाम सपोज यहाँ पे डी है, इधर से डी है, ठीक है, इधर से डी। तो देखिए तो एक ऐसा पार्ट भी बन रहा है यहाँ से, ओ ए डी बी ओ, ऐसा भी तो पार्ट है, इधर से भी तो एक पार्ट है ना। तो इस पार्ट को, ये पार्ट जो है, ये पार्ट जो दिख रहा है, ये क्या ये छोटा वाला सब, मतलब इससे इसका कंपेयर में ये ज़्यादा नहीं है, क्योंकि इसका कंपेयर में इधर वाला हिस्सा ज़्यादा है, इस पार्ट के कंपेयर में इस पार्ट का जो एरिया है वो ज़्यादा है, इसी कारण से इधर वाला को, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, तो ये कहलाएगा क्या आपका मेजर कहलाएगा। ये क्या कहलाएगा, मेजर। मतलब कि ये पार्ट जो हो गया, ये इसको मेजर मेजर sector बोलेंगे। क्या बोलेंगे? मेजर sector. ये मेजर sector हो गया। और ये जो होगा ये क्या कहलाएगा? तो ये कहलाएगा माइनर, ये माइनर sector कहलाएगा, ठीक ना। तो ये माइनर sector हो गया और ये जो है ये, ये इधर वाला पार्ट वो क्या हो गया? मेजर sector हो गया। तो हम लोग यहाँ तक समझ गए थे कि ये क्या होता है, ये Arc होता है, हाँ ना, इसको हम Arc बोलेंगे, ये Arc है, ठीक। और इस Arc का नाम क्या होगा? तो ये आप ए बी भी बोल सकते हो, किसी का इच्छा है तो बी ए भी बोल सकता है, पर ध्यान रखना है हम लोग को क्या, तो हम लोग को ध्यान यही रखना है कि जिस समय इसको माइनर Arc बोलेंगे ए बी को, उसमें मेजर Arc हो जाएगा बी ए, और जिस समय माइनर Arc होगा बी ए, उसमें मेजर Arc हो जाएगा ए बी, ऐसा याद रखना है। अब इसको, इसको हम क्या बोलते हैं, तो ये देखिए छोटा सा पार्ट है, ये दो radius से बना हुआ है, दो radius से बना हुआ है। तो जब दो radius से बनता है इसको क्या बोलते हैं, तो इसको हम लोग sector बोलते हैं। ये क्या हो गया हम लोग का, ये sector हो गया, ये समझ में आ गया। और ये देखिए ये आपका एक, एक कॉर्ड से बना हुआ है, एक कॉर्ड बना हुआ है, एक Arc से बना हुआ है ये। तो ये पार्ट क्या होता है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ये segment बोलते हैं। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको segment. यहाँ तो हम लोग को समझ में आया। अब इसके आगे, इसके आगे हम लोग देखेंगे तो ये circle में देखिए ध्यान देंगे, ये circle का, ये circle है, ये आपका diameter है। और यदि आप इसको ऐसा देखिए, इसको आप, इसको आप इग्नोर कर दोगे, ये, ये पार्ट इग्नोर कर दोगे तो इधर नीचे वाला जो हिस्सा होगा, ये नीचे वाला जो पार्ट होगा, ये, ये क्या कहलाएगा, तो ये कहलाएगा हम लोग का सेमी, semicircle. ये क्या कहलाएगा, semicircle. और सेमी, semicircle को भी हम लोग बोल सकते हैं, है ना। ये जो semicircle है इसको भी हम लोग बोल सकते हैं क्या, इसको हम लोग sector भी बोल सकते हो और segment भी बोल सकते हो। क्यों ऐसा, तो देखिए ध्यान देंगे, ये देखिए यहाँ पे ये सेंटर है, तो ये भी इधर से ये भी radius और इधर से ये भी radius, ये भी radius है और ये भी क्या है, radius है। तो दो radius एक Arc से बना हुआ है, तो क्यों नहीं बोल सकते हैं sector, तो ये भी एक sector ही है, पर ये sector है सो circle का हाफ पार्ट हो जाता है, है ना, circle का हाफ हो जाता है। तो circle का हाफ है, इसी कारण से इसको semicircle बोला जाता है, ठीक ना। इस circle का हाफ होता है, ठीक है। ये क्या होता है, हाफ ऑफ अ circle. इसके बारे में बोला जाएगा तो ये क्या होगा, ये हो जाएगा half, half of a circle, एक circle का हाफ, आधा ये। अब इसके अलावा एक यहाँ पे एक होता है, एक आपका quadrant होता है। quadrant क्या है, तो यदि आप एक circle को, एक circle को आप फोर पार्ट कर दो, फोर सेंटर में, सेंटर से पास किए हुए देखो इस तरह से आप डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे फोर पार्ट बन जाएगा, ठीक है। तो ये जो पार्ट होगा ये जहाँ पे यहाँ 90 बनाएगा तो, यदि यहाँ 90 बनाएगा तो, तो देखिए ये पार्ट जो होगा ये पार्ट को हम क्या बोलते हैं, इस पार्ट को हम बोलते हैं quadrant बोलते हैं। अब यदि आप इसको ध्यान से देखेंगे तो क्या ये भी दो radius से बना हुआ है, ये भी क्या है दो radius से बना हुआ है। देखिए एक radius ये है और एक radius ये है और एक देखिए ये Arc, ये क्या है Arc है ऐसा, तो एक Arc है दो radius, दो radius है, तो क्या ये भी तो एक sector है? हाँ ये भी एक sector है, पर ये कैसा sector है, तो इस sector 90 डिग्री वाला sector है। ये ऐसा sector जो कि यहाँ पे सेंटर पे क्या बनाता है, 90 डिग्री बनाता है, इसीलिए इसको हम लोग बोले, बोलते हैं क्या, quadrant बोलते हैं। quadrant का मतलब हुआ कि one fourth of a circle, ये हम लोग का क्या है, quadrant है। quadrant, quadrant क्या होता है, one fourth, one, one fourth of a circle, एक circle का वन फोर्थ होता है, एक चौथाई भाग। circle का वन चौथाई को हम क्या बोलते हैं, quadrant बोलते हैं। ये आपका ये sector भी है, ये इसको sector भी बोल सकते हो आप, क्यों, क्योंकि ये दो radius से बना हुआ है। ये sector है, पर कैसा sector है, तो सेंटर पे मतलब दोनों radius, यदि दो radius, देखो sector में दो radius होता है, दोनों radius एक दूसरे पे लंबवत हो जाए, दोनों radius एक दूसरे के लंबवत हो जाए तो वो जो sector बनता है सो quadrant हो जाता है। दोनों radius एक दूसरे का लंबवत हो जाए, लंबवत मतलब कि एक दूसरे पे, देखिए मान लो सपोज ये आर, ये आर वन है, ये are to है, तो ऐसा होगा ये R one perpendicular to R two हो जाएगा, तो उस समय उस sector का नाम पड़ जाता है क्या, quadrant पड़ जाता है। मतलब कि quadrant क्या है, तो एक one fourth of a circle बोल सकते हो, या फिर quadrant के बारे में आप ये भी बोल सकते हैं कि एक ऐसा sector है जो दोनों radius एक दूसरे पे लंबवत है, एक दूसरे का लंबवत है, मतलब कि एक दूसरे पे 90 पे मीट कर रहा है, ठीक है। जब दो radius 90 पे मीट कर जाएगा तो वहाँ पे जो पार्ट होगा वो क्या कहलाता है, quadrant कहलाता है। That means वैसे sector को quadrant बोलते हैं, ठीक है। तो ये आपका था क्या, semicircle, quadrant था, sector था। इधर हम लोग देखें क्या, ये हम लोग को segment देखे थे या Arc देखे।